नमस्ते, आज आपके स्वागत के लिए ये प्यारा सा क्यूट सा Octopus आया हुआ है, जिसको आप amigurumi Octopus भी बोल सकते हैं, Octopus Squish बोल सकते हैं, Octopus soft toy चाहिए उतने नाम आपको मिल जाएंगे। Amigurumi से ज़्यादा फेमस है ये और amigurumi Octopus. बेसिकली amigurumi ये जापानीज वर्ड है, आर्ट है और ये बहुत ही खूबसूरत आर्ट है। ये लोग क्रोशिया से स्टफ्ड एनिमल्स बनाते हैं, अलग-अलग टॉयज बनाते हैं और बहुत ही खूबसूरत आर्ट है इनका, जिसके आप देख सकते हैं। तो आज हमें इसका पूरा ट्यूटोरियल हम देखेंगे। इसके आठ लेग्स, इसका फेस और आँखों से रिलेट, आँखों का जो वीडियो है वो मैंने एक दो दिन में डालना है, फिलहाल मैंने नहीं डाला हुआ है, मैंने इसमें ऐड नहीं किया क्योंकि वीडियो कुछ ज़्यादा ही बड़ा बन रहा था। वैसे आंखें मार्केट में इजीली अवेलेबल है, बट मैंने सोचा वो भी क्रोशिया से बना लूँ, तो डोंट वरी, उसका वीडियो आपको एक दो दिन में पक्का मिल जाएगा। अब जैसे आप इसे देख रहे हैं, पूरा राउंड शेप में आपको पूरा पता, step by step पता चल जाएगा। इसका ऊपर का हेड, फेस, इसके आठ लेग्स, पैर इसके आठ कैसे ज्वाइन करना है, फिर ये फेस, फेस पोर्शन भी कैसे लेना है, कितने राउंड्स आएंगे। मैं आपको बॉटम पार्ट भी दिखा देती हूँ। ये इसका बॉटम पार्ट है जहाँ हमने पूरी सिलाई की हुई है। तो बेसिकली बहुत ही प्यारा है, बच्चों को तो डेफिनेटली पसंद आएगा, बड़ों को भी पसंद आएगा। आप हॉल में रख सकते हैं, बच्चों के बेडरूम में, जहां आपकी मर्जी है। और काफ़ी सॉफ्ट है, क्यूट है, मेरे को तो बहुत पसंद है। सो ऑलरेडी मैंने बहुत टाइम ले लिया आपका, तो अभी और टाइम नहीं वेस्ट करते हुए हम हमारे वीडियो को स्टार्ट करेंगे। बस कोशिश कीजिएगा इस वीडियो के लिए आपको, इस टॉय के लिए आपको जितना मोटा यार्न आप ले सकते हो, जितना मोटा वुल आप ले सकते हो, चंकी यार्न या फिर बेबी वुल बोलते हैं, वो जितना मोटा होगा उतना अच्छा दिखेगा वो। स्लिप नॉट से शुरू करेंगे। स्लिप नॉट के बाद हम तीन चेन क्रोशा के टाके लेंगे।
वैसे मैं आपको पहले नीडल भी दिखा दूं, ये 6.5 एम एम की नीडल मैंने ली हुई है। और जैसे मैंने आपको पहले ही बताया, आप यार्न थोड़ा सा मोटा लीजिएगा तो उसके लिए नीडल भी उसी हिसाब से लगेगी थोड़ी। तो हमने स्लिप नॉट लिया, स्लिप नॉट के बाद तीन चेन क्रोशा के टाके। अब हम पहले और आखिरी टाके को स्लिप स्टिच से जोड़ेंगे। तो एक छोटा सा हमें सर्कल मिल जाता है जिसमें ज़्यादा स्पेस नहीं है, सिर्फ इतनी जगह है कि हमारी नीडल उसमें से पास थ्रू हो। अब से हर नए राउंड की शुरुआत हम दो चेन क्रोशा के टाकों से करेंगे। ये जो दो चेन क्रोशा के टाके हम हर राउंड की शुरुआत में लेने वाले हैं वो एक किस्म का मार्कर है कि यहाँ से हमारा राउंड शुरू होता है। दो चेन क्रोशा के टाके होने के बाद जो हमें छोटा सर्कल मिला है उसके अंदर से हम हाफ डबल क्रोशा के टाके लेंगे। कितने भी नंबर के टाके ले सकते हैं, बस हमें ज़्यादा से ज़्यादा हाफ डबल क्रोशा के टाके लेने हैं वो गोल के अंदर से, राउंड के अंदर से, ताकि जो पहले लिए हुए दो चेन क्रोशा के टाके हैं हम उनके पास तक पहुंच जाए, कोई गैप ना रहे। तो फिर पहले के दो चेन क्रोशा के टाके और आखिरी हाफ डबल क्रोशा का टाका, इनको हम स्लिप स्टिच से जोड़ लेंगे। दूसरे राउंड की शुरुआत में हमेशा की तरह हम पहले दो चेन क्रोशा के टाके लेंगे, उसके बाद हर टाके में हम दो हाफ डबल क्रोशा के टाके लेंगे। एक ही टाके में एक साथ दो हाफ डबल क्रोशा के टाके। और फिर हमेशा की तरह पहले, आ, पहले के दो चेन क्रोशा के टाके और आखिरी हाफ डबल क्रोशा का टाका हम स्लिप स्टिच से जोड़ लेंगे।
अब तीसरे राउंड के लिए हम आ, हमेशा की तरह दो चेन क्रोशा के टाके लेंगे और फिर हर टाके में एक हाफ डबल क्रोशा का टाका लेंगे और आखिर में पहले और आखिरी टाके को स्लिप स्टिच से जोड़ लेंगे। तो मैंने वैसे 10 से 12 राउंड लिए हुए हैं ऐसे। आपको अगर और बड़ा बनाना है तो आप उससे ज़्यादा लीजिएगा। मेरे लिए तो 10 से 12 मतलब काफ़ी ठीक ठाक बड़ा बन गया वो। तो ये हमें कंटिन्यू करना है। जो पैटर्न पहले तो चेन क्रोशा से शुरू करेंगे, फिर हर टाके में एक हाफ डबल क्रोशा की सिलाई, हर हाफ डबल क्रोशा का टाका, और फिर आखिर में पहला और आखिरी टाका स्लिप स्टिच से जोड़ लेंगे। तो ये हमें 10-12 राउंड तक सेम पैटर्न जो है वो दोहराना है। जस्ट ध्यान दीजिएगा कि आप अपने आठों के आठों पैर जो है वो सेम नीडल सेम धागे से बनाएं और सेम ही साइज में बनाएं, उतना बस ध्यान दीजिएगा, वरना वो अच्छा नहीं दिखेगा। ऐसे हम ये अभी एक पहला तैयार होने को ही है, ऐसे और हमें सात और बनाने हैं। हमारा जो फिलिंग स्टफ मटेरियल आएगा वो यहाँ पे आएगा और फिर उसे हमें हम लोग क्लोज़ कर लेंगे। उसका भी मैं आगे बताती हूँ कैसे क्लोज़ करेंगे। उसके पहले मैं जस्ट एक दोबारा सारे स्टेप्स आपको बता देती हूँ कि हमने अब तक क्या-क्या किया। हमने तीन चेन क्रोशा के टाके लिए, पहले और आखिरी टाके को जोड़ा, स्लिप स्टिच से हमें एक छोटा सा गोल मिला। फिर हम, फिर इसके बाद हमने हर राउंड की शुरुआत दो चेन क्रोशा के टाँकों के साथ की हुई है। तो पहले राउंड में हमने वो गोल के अंदर से हाफ डबल क्रोशा के टाँके लिए हुए हैं। कितने भी नंबर चलेंगे, बस हमें वो जो दो चेन क्रोशा के टाँके उनके पास तक आना है। फिर पहले और आखिरी टाँके को हम स्लिप स्टिच से जोड़ लेंगे। उसके बाद दूसरे राउंड के लिए हर टाँके में हम दो हाफ डबल क्रोशा के टाँके लेंगे। शुरुआत दो चेन क्रोशा के टाँकों के साथ, फिर पहला और आखिरी हम जोड़ लेंगे स्लिप स्टिच से। तीसरे राउंड से जो है हम आ, हर टाँके में सिर्फ एक हाफ डबल क्रोशा का राउंड लेंगे। तो एक पेयर बनाने के लिए दस से बारह राउंड काफ़ी हो जाते हैं। मैंने तो दस से बारह के अराउंड लिया हुआ है, दस लिया हुआ है, तो दस राउंड्स काफ़ी हो जाते हैं। आपको अगर और बड़ा बनाना है तो आप उस हिसाब से ले सकते हैं। बस ध्यान रखिए आठों के आठों आप उतने ही राउंड लें, आठों पैरों में सेम आप साइज लें। फीलिंग भर के होने के बाद हम लोगों को इसे क्लोज भी करना है। तो अभी हम इसे क्लोज कैसे करेंगे आगे वो देखेंगे। थोड़ा फीलिंग ना ज़्यादा भरिएगा, जितना आप ज़्यादा भरेंगे उतना वो स्पॉन्जी और स्क्विशी वो वाला इफेक्ट आएगा उसको। अब देखिए क्लोज करने के लिए हमें जो है front post half double crochet लेना है, लेकिन वो front post half double crochet हम एक टाके से ना लेते हुए दो टाकों के टाकों से एक साथ लेंगे। मतलब हम दो टाके को जोड़ के एक ही फ्रंट पोस्ट डबल क्रोशा का टाका लेंगे। तो जैसे हमारे टाके दो से एक, तो जितने भी टाके उसके आधे हो जाएंगे, अगले राउंड में उसके आधे। तो ऐसे कर, करते करते टाके कम होते हैं। ऐसे टाके कम करते हुए हमको दो राउंड्स लेने हैं। उसके बाद हम वो दोनों राउंड एक लाइन में जोड़ लेंगे, क्योंकि हमें ये जो पैर है वो हमारा जो Octopus Squish है उसके नीचे जोड़ने हैं सिलाई करके, तो उसके लिए हमको एक एक्सटेंशन लगेगा। तो हम एक लाइन ले लेंगे।
ये देखिए, ये ऐसा दिख रहा है टाके कम होने के बाद। अब हम क्या करेंगे, अपोजिट के दो टाकों को लेते हुए हाफ डबल क्रोशा का टाका लेंगे, तो फिर जैसे ये जुड़ते चले जाएगा। अपोजिट के दोनों टाकों को एक साथ लेते हुए हाफ डबल क्रोशा टाका लेना है हमको, तो फिर वो एक एक टाका हम हर आ, फिर से हम दो टाकों को मिला के एक टाका लेंगे, लेकिन साइड के दो टाके ना लेते हुए जो आमने सामने वाले हैं उनको लेंगे, तो फिर ये एक लाइन तैयार होती है। ऐसे हमें दो लाइन बनाने, दो या तीन, तो जैसे हमको सिलाई करने के लिए आसानी हो जाएगी, थोड़ा एक्सटेंशन मिल जाता है, हमको सिलाई करने के लिए आसानी हो जाती है। देखिए ये है वो एक्सटेंशन जिसके बारे में मैं बात कर रही थी। अब जैसे ये एक पट्टी सी बन गई है, तो ये पट्टी हम आसानी से सिलाई करके हमारे जो Octopus Squish का हेड है, द सर है, उसके नीचे आरा, आराम से सिलाई कर सकते हैं और जोड़ सकते हैं। अब सिलाई करने में हमको कोई दिक्कत नहीं आएगी। अब हम हमारे Octopus के सर का हिस्सा बनाएंगे, तो जैसे ऊपर का हिस्सा, फेस वाला, और फिर इन सबको जोड़ते हुए सर्कल पूरा करेंगे हम लोग। तो हमेशा की तरह स्लिप नॉट से शुरू करेंगे। तीन चेन क्रोशा के टाके, पहले और आखिरी टाके को जोड़ लीजिए स्लिप स्टिच की मदद से। एक छोटा गोल मिलता है हमको। फिर हर राउंड की शुरुआत दो चेन क्रोशा के टाकों से होगी। स्टेप्स वही है, ऑलमोस्ट रिपीट करने हैं हमको। पहले और आखिरी चेन क्रोशा के टाके को हम लोग स्लिप स्टिच से जोड़ लेंगे, तो हमें एक छोटा गोल मिल रहा है। अब हमेशा की तरह हम हर राउंड की शुरुआत दो चेन क्रोशा के टाकों से करेंगे और ये जो गोल हमको मिला है इसमें से हम हाफ डबल क्रोशा के टाके लेते चले जाएंगे। कितने भी नंबर ले सकते हैं, बस हमें वो दो चेन क्रोशा के टाकों के पास पहुंचना है। राउंड पूरा होने पे हम पहले और आखिरी टाके को स्लिप स्टिच से जोड़ लेंगे। फिर दूसरे राउंड के लिए शुरुआत वही दो चेन क्रोशा के टाकों के साथ, और हर एक टाके में हम दो हाफ डबल क्रोशा के टाके लेंगे। दूसरा राउंड भी पूरा होने पे पहले दो चेन क्रोशा के टाके और आखिरी हाफ डबल क्रोशा का टाका हम स्लिप स्टिच से जोड़ लेंगे। अब वो Octopus का सर बनाने के लिए हमको पांच राउंड लेने हैं। दो हम ऑलरेडी ले चुके हैं, अब हमको और तीन राउंड लेने हैं। तो वो तीन राउंड हम लोग कैसे लेंगे, पैटर्न सेम रहेगा तीनों राउंड के लिए। हम हर टाके में अभी एक टाके में एक हाफ डबल क्रोशा का टाका, दूसरे टाके में दो हाफ डबल क्रोशा के टाके एक साथ, तो एक दो एक दो एक दो, ये तीन राउंड के लिए हमको सेम पैटर्न रखना है। अब ये सर का ऊपर वाला हिस्सा हुआ, अब हम फेस वाला पोर्शन बनाएंगे। तो जस्ट याद रखिए, आप सर के लिए जितने भी राउंड ले रहे हैं, फेस का पोर्शन बनाने के लिए आपको सर के लिए लिए हुए राउंड के तीन गुना लेने हैं। तो जैसे मैंने पांच राउंड लिए थे सर का हिस्सा बनाने के लिए, तो फेस का पोर्शन बनाने के लिए मैं पंद्रह राउंड लूँगी। ये देखिए पूरा होने पे ये ऐसा दिखता है। मैं एक बार रिपीट कर देती हूँ हम लोगों ने अभी तक क्या-क्या किया है। हमने तीन चेन क्रोशा के टाके लिए थे, पहले और आखिरी को स्लिप स्टिच से जोड़ा था तो हमें छोटा गोल मिला। फिर उस गोल में से हमने हाफ डबल क्रोशा के टाके लिए। कितना भी नंबर चलेगा, बस हमें वो दो चेन क्रोशा के टाकों के पास आना है और फिर पहले और आखिरी टाके को स्लिप स्टिच से जोड़ना है। जैसे आप जानते हैं हर राउंड की शुरुआत हम लोग दो चेन क्रोशा के टाकों के साथ करते हैं। तो ये हमारा पहला राउंड था। दूसरे राउंड के लिए हम हर टाके में दो हाफ डबल क्रोशा के टाके लेंगे।
और फिर पहले और आखिरी टाके को स्लिप स्टिच से जोड़ लेंगे। अभी हमें सर के पोर्शन के लिए पांच टाके लेने हैं, तो पहले दो हम ले चुके, तीन बाकी के राउंड के लिए हमको पैटर्न कैसा रहेगा, एक टाके में एक हाफ डबल क्रोशा का टाका, दो टाके में, माफ़ कीजिएगा, एक टाके में एक हाफ डबल क्रोशा का टाका और अगले टाके में दो हाफ डबल क्रोशा के टाके एक साथ। तो पैटर्न आएगा एक दो एक दो। तो ये हम पैटर्न तीन राउंड के लिए सेम ही रखेंगे। अब ये सर का पोर्शन हो गया। फेस के पोर्शन के लिए याद रखिए, आप सर के पोर्शन के लिए जितने भी राउंड ले रहे हैं उसके तीन गुना आपको फेस के पोर्शन के लिए लेने हैं। और फेस के पोर्शन के लिए हम हर टाके में एक ही हाफ डबल क्रोशा का टाका लेंगे, हर टाके में एक हाफ डबल क्रोशा का टाका। तो जैसे मैंने सर के पोर्शन के लिए पांच राउंड लिए थे, तो फेस के लिए मैं पंद्रह राउंड लूँगी और हर टाके में सिर्फ एक हाफ डबल क्रोशा का टाका। शुरुआत हमेशा दो चेन क्रोशा के टाकों के साथ, फिर पहले और आखिरी को स्लिप स्टिच से जोड़ लेंगे। ये ऐसा कुछ दिखता है पूरा होने पे। अब इसमें फिलिंग आएगी, बहुत सारी फिलिंग आएगी, लेकिन फिलिंग के पहले हम इसको थोड़ा सा क्लोजिंग की तरफ लेके जाएंगे और जब एक छोटा सा सर्कल, एक छोटा सा गोल रह जाएगा, फिर आप उसमें फिलिंग भरते चले जाइएगा। अभी क्लोजिंग के लिए अगर आपको याद हो तो हमने पैरों के क्लोजिंग में दो टाके मिला के एक Front Post Double Crochet का हाफ, सॉरी, दो टाके मिला के एक Front Post Half Double Crochet का टाका लिया था। तो हम यहाँ भी तो ये ऐसे कम करते करते पूरा एकदम एक टाके पे आ जाता है। अगर आप मेरे Channel पर नए हैं, आपने मेरे अभी तक मेरे Channel को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ मेरे Channel को सब्सक्राइब कर दीजिए, लाइक, कमेंट, शेयर और प्लीज़ मेरे Channel को सब्सक्राइब कीजिए। अगर आपके कोई सजेशंस है, कुछ आ, आ, कहना है आपको वीडियो से रिलेटेड, प्लीज़ कमेंट बॉक्स में डालिए, मुझे पढ़ना बहुत पसंद आएगा। और थैंक यू। ये हमारा प्यारा सा Octopus पूरा हुआ। ये हमारे प्यारे से क्यूट से Octopus जी तैयार है, बैठे हुए चेयर के ऊपर, बड़े क्यूट दिख रहे हैं।
आँखों से, जैसे मैंने कहा था, आँखों से रिलेटेड वीडियो मैं आप डालने वाली हूँ, एक दो दिन में आपको मिल जाएगा। और मैं आपको इसके नीचे बॉटम पार्ट भी दिखाती हूँ कि कैसे हमने आठ लेग्स लगाए हुए हैं। आठ लेग्स लगाने के लिए आप हर लेग का, हर पैर पैर का एक एक कोना दूसरे कोने से सिल लीजिए, तो फिर कैसे वो आठों के आठों लेग्स बराबर एक सर्कल में आ जाते हैं। और फिर वो पूरे मिला के आप नीचे सर के नीचे सिल लीजिए। ये रहा वो बॉटम पार्ट, देखिए क्लीन दिखता है अगर हम एक फ्लैट सर्कल लगा देते हैं उसके ऊपर तो। तो ये रहा हमारा पूरा octopus squish, amigurumi octopus, octopus soft toy. Please channel को सब्सक्राइब कीजिए, कमेंट, शेयर, लाइक और प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। Thank you.
Thanks for watching my video. Please like and subscribe. Thank you.